नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम unit number two UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं। उसमें यूनिट नंबर टू अभी पढ़ रहे हैं, ओके। उसके अंदर हम अभी TypesOfResearch देख रहे हैं, ओके। आप लोगों को पता है रिसर्च के बहुत सारे टाइप्स हैं ना, अलग अलग टाइप्स से आपके क्वेश्चन भी आते हैं, है ना। तो यहाँ पर आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं समय के आधार पर, ओके। समय पर आधारित जो भी रिसर्च होते हैं, ओके, समय आधारित, समय पर आधारित, समय पर आधारित जो रिसर्च के टाइप्स है उसके बारे में आज बात करने वाले। तो यहाँ पर हम मेनली थ्री टाइप्स के रिसर्च पढ़ने वाले। एक है लॉन्गिट्यूडिनल, दूसरा है क्रॉस सेक्शनल एंड तीसरा है आपका ट्रेंड एनालिसिस, ओके। ये थ्री रिसर्च हम आज पढ़ने वाले हैं, ओके। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है एंड इस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे, ओके। तो चलिए दोस्तों चलते हैं टॉपिक की ओर। सबसे पहले देखते हैं what is longitudinal research. Longitudinal research किसको कहते हैं, ओके, उसके बारे में पहले समझते हैं। लॉन्गिट्यूडिनल को हिंदी में बोलते हैं अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य शोध, ओके। ये उसका क्या है भाई, हिंदी नाम है, ओके। तो हिंदी वाले बच्चे कंफ्यूज नहीं कर होना। तो लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च क्या है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जब एक ही जनसंख्या में अलग-अलग समय पर शोध किया जाता है उसे अनुदैर्ध्य शोध या लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च कहा जाता है। क्या समझ में आया आपको? एक ही मान लो कि हमने कोई पॉपुलेशन ले ली, ये पॉपुलेशन ले ली, अब इसी पॉपुलेशन पर हम क्या करेंगे, अलग-अलग टाइम पर उस पर रिसर्च करेंगे, ओके। जैसे कि यहाँ पर हम जस्ट एग्जांपल देखते हैं कि मान लो कि हमारी पॉपुलेशन है, हमने देखा कि भाई लड़की और लड़कों की जो वृद्धि होती है, ओके, टाइम के अनुसार तो कितनी कितनी होती है उनकी ईयर के, मतलब कि उनकी एज के हिसाब से, ओके। तो अब हम क्या करेंगे भाई, तो मान लो कि मैंने, मुझे ये चेक करना है कि आठ साल के बच्चे होते हैं, आ, उनका विकास कितना होता है और चौदह साल के बच्चे का विकास कितना होता है, ओके। अलग-अलग टाइम पर मुझे अगर उसका स्टडी करना है तो मैं क्या करूँगी, पहले मैंने यहाँ पर ये दोनों को ले लिया, ये मेरी पॉपुलेशन हो गई, ओके। अब इन्हीं दो, ये दोनों कितने साल के हैं, आठ साल के। अब जब वो दस साल के होंगे दोनों, तभी उन पर फिर से मैं रिसर्च करूँगी। अब यही कंडीशन यहाँ पर बनी रहेगी, मैं नोट करती जाऊंगी कि आठ साल में इसका विकास कितना था, वृद्धि कितनी थी, ओके। उसके बाद दस साल के अगर मुझे चेक करना है तो मैं दस साल के, ये दोनों ही दस साल के होंगे तब उनके वृद्धि विकास को नोट करूंगी। उसके बाद यही दोनों बारह साल के होंगे तब मैं इनके वृद्धि विकास का आ, मतलब कि नोट करूंगी। और उसके बाद अगर चौदह साल तक मुझे चेक करना है तो ये दोनों चौदह साल के होंगे तब तक मैं क्या करूँगी, इन पर रिसर्च करती जाऊँगी। अब ये मेरे अकॉर्डिंग होगा कि मुझे कितना कितने टाइम पर उनके डाटा कलेक्ट करने हैं। ओके, तो इस तरीके से एक ही पॉपुलेशन पर हम लंबे टाइम तक क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं, उसी को बोलते हैं लॉन्गिट्यूडिनल। ओके, लॉन्गिट्यूडिनल यहाँ से समझ लो, लॉन्ग, लॉन्ग मतलब लंबा है ना, लंबे टाइम तक हम क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं एक ही पॉपुलेशन पर। ओके, जस्ट एग्जांपल मान लो कि मुझे ये देखना है कि भाई आठ साल के बच्चे का आ, मतलब कि उसका शब्द भंडोल कितना होता है। ओके, उसका शब्द भंडोल कितना होता है। तो फिर आ, अगर मैं आठ साल के बच्चे से लेकर, मैं ये चाहती हूँ कि आठ साल से लेकर सोलह साल तक के बच्चे का शब्द भंडोल कितना होता है, तो मैं यहाँ पर एक ही पॉपुलेशन लूँगी और इन्हीं पर यहाँ पर पॉपुलेशन, अगर मैंने आठ साल का बच्चा लिया है तो आठ साल के बच्चे को ले लूँगी और फिर जब वो नौ नौ साल का होगा तब उसका शब्द भंडोल चेक करूँगी, दस साल का होगा तब चेक करूँगी। ऐसे करते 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 वो ही बच्चा सोलह साल का होगा तब तक मैं उसके शब्द भंडोल को क्या करूँगी, चेक करती रहूँगी और उसके बेस पर मैं ये बता पाऊँगी कि हाँ आठ साल के बच्चे का शब्द भंडोल इतना होता है, नौ साल के इतना होता है, दस साल के बच्चे का इतना होता है, ग्यारह का इतना होता है, बारह का इतना होता है, इस तरीके से तेरह का, चौदह का, पंद्रह का, सोलह का। ओके, तो ये क्या हुआ, लंबे टाइम तक आठ साल के बच्चे को लिया, सोलह साल का हुआ तब तक हम क्या करते हैं, उस पर रिसर्च करते हैं, उसी को बोलते हैं longitudinal research. Okay, I hope clear हो गया होगा लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च क्या होता है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखो लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च है उसके भी टाइप्स है। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क <laughs> ऐसे ही रह गया। ओके, चलो कोई ना। तो टाइप्स ऑफ लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च, तो यहाँ पर थ्री टाइप्स होते हैं। एक तो होता है पैनल स्टडी, दूसरा होता है कोहोर्ट स्टडी और तीसरा होता है रेस्ट्रो सॉरी रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी। ओके, तो ये थ्री आपके इसके टाइप्स होते हैं। अब देखो इनको ना, अब कोई ये ना बोलना कि मैम इसका हिंदी क्या होता है। ओके, इसको हम इंग्लिश में ही याद रखेंगे, हिंदी में इसको हम याद नहीं रखेंगे। ओके, चलिए अब देखते हैं पैनल स्टडी किसको कहते हैं। ओके, तो पैनल स्टडी के अंदर क्या होता है कि एक अध्ययन जो लोगों के समूह पर अनुदैर्ध्य डेटा प्रदान करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, ग्रुप होता है, पीपल का ग्रुप होता है और उनके आधार पर क्या करते हैं, हम डाटा को कलेक्ट करते हैं। ओके, क्लियर। तो यहाँ पर पैनल में क्या होगा, यहाँ पर एक ग्रुप होगा और पीपल का ग्रुप होगा, लोगों का, और उसी से हम डाटा को कलेक्ट करते हैं, उन पर स्टडी करते हैं। ओके, कोहर्ट स्टडी क्या होता है, तो देखो एक अनुदैर्ध्य अध्ययन जिसमें नमूना एक परिभाषित विशेषता साझा करता है, जैसे जन्म वर्ष, भौगोलिक क्षेत्र आदि। ओके, यहाँ पर क्या होता है कि हम आ, किसी भी नमूने को लेते हैं तो उसके बारे में हम डिटेल्स में जानकारी मतलब कि यहाँ पर उनका जन्म वर्ष क्या होता है, ओके, या फिर भौगोलिक क्षेत्र की बात करें तो भौगोलिक क्षेत्र किस तरीके का होता है, ओके, लंबे टाइम तक उसका हम चेक करते हैं, ओके, तो उसको बोलते हैं cohort study. Okay, retro retrospective में क्या होगा, तो एक अध्ययन जिसमें मेडिकल रिकॉर्ड जैसे कि ऐतिहासिक जानकारी का विश्लेषण किया जाता है, ओके, जो भी ऐतिहासिक जो भी हिस्टोरिकल इंफॉर्मेशन होता है उसका क्या किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, ओके, और पिछली जो घटनाएं का अवलोकन करना यहाँ पर शामिल है, मतलब कि पास्ट में जो भी इवेंट्स होती है उसको हम क्या करते हैं, ऑब्जर्विंग करते हैं, ओके, तो ये रेट्रोस्पेक्टिव स्टडी हो गया, ओके। अब आगे देखते हैं, मेनली आपको लॉन्गिट्यूडिनल क्या है, क्रॉस सेक्शनल क्या है, इसके बेस पर आपके क्वेश्चन आते हैं, ओके। चलिए, what is cross sectional research. चलिए क्रॉस सेक्शनल रिसर्च क्या है, तो यहाँ पर क्या होगा, लॉन्गिट्यूडिनल में क्या देखा, एक ही पॉपुलेशन को लंबे टाइम तक हम क्या करते हैं, उसका स्टडी करते हैं, उसी उसी पर स्टडी करते हैं ना। बस क्रॉस सेक्शनल में ऐसा नहीं होता है, यहाँ पर लंबा टाइम नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है कि जहाँ समय के मानक के आधार पर अलग-अलग जनसंख्या के वर्गों में से इकाइयों से चुना जाता है और चुनी गई इकाइयों का तुलनात्मक अध्ययन करके समस्या का समाधान किया जाता है, उसे अनुप्रस्थ शोध या क्रॉस सेक्शनल रिसर्च कहते हैं। तो क्रॉस सेक्शनल को हिंदी में क्या बोलते हैं भाई, अनुप्रस्थ शोध, ओके, अनुप्रस्थ शोध बोला जाता है, ओके। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कंपैरिजन की जाती है दो आ, मतलब कि हम जो भी पॉपुलेशन लेते हैं, ओके, उसके बेस पर हम टाइम के बेस पर यहाँ पर देखते हैं। देखो जैसे कि मान लो कि मैंने आ, मुझे ये चेक करना था कि आठ साल के बच्चे का वृद्धि विकास कितना होता है, दस साल के बच्चे का वृद्धि विकास कितना होता है, चौदह साल के बच्चे का वृद्धि विकास कितना होता है, है ना। तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर मैं तीन ग्रुप ले लूँगी। मान लो कि मुझे आठ से आठ, दस और चौदह साल के बच्चे के वृद्धि विकास को देखना है, तो मैं यहाँ पर ये नहीं करूँगी कि भाई चलो आठ साल का बच्चा लूँगी और चौदह साल तक वेट करूँगी, नहीं, बिल्कुल भी वेट नहीं करूँगी, ओके। मुझे वेट नहीं करना है, मुझे आ, मतलब कि आ, एक ही टाइम पर मुझे स्टडी कर लेना है, ओके। जैसे लॉन्गिट्यूडिनल में हमने क्या किया, लंबे टाइम तक लंबा लंबा इंतज़ार किया, ऐसा लंबा इंतज़ार मुझे नहीं करना। अब मैं क्या करूँगी भाई, तो मैंने ले लिया एक ग्रुप ले लिया आठ साल के बच्चों का, दूसरा ग्रुप मैंने ले लिया दस साल के बच्चों का, और तीसरा ग्रुप मैंने ले लिया चौदह साल के बच्चों का, और इन तीनों को एक ही टाइम पर मैं स्टडी करूंगी। क्या करूंगी, एक ही टाइम पर स्टडी करूंगी, एक ही समय पर, ओके। एक ही समय पर मैं क्या करूंगी, इन पर स्टडी करूंगी और इसके बेस पर मैं इनका कंपैरिजन करूंगी कि भाई आठ साल के बच्चे की वृद्धि विकास इतनी होती है, दस साल के बच्चे की इतनी होती है, चौदह साल के बच्चे की इतनी होती है, ओके। तो इस तरीके से एक ही टाइम पर हम शॉर्ट टर्म में स्टडी कर सकते हैं, उसी को बोलते हैं क्रॉस सेक्शनल। क्रॉस हो रहा है ना, यहाँ से क्रॉस हो रहा है, ओके। तो इस तरीके से क्रॉस मतलब यहाँ पर देखो हमने आठ साल के बच्चे को देखा, यहाँ पर दस साल के बच्चे को देखा, है ना, उसी तरीके से आठ साल के बच्चे को देखा, हमने चौदह साल के बच्चे को ले देखा। इस तरीके से हम क्या करते हैं यहाँ पर आ, अलग अलग ग्रुपों को लेकर एक ही टाइम पर हम क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। ओके, उसी को बोलते हैं क्रॉस सेक्शनल रिसर्च। ओके, चलिए आगे अभी डिफरेंस दोनों के बीच का निकालेंगे ना, तब आपको समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए अभी यहाँ पर हम डिफरेंस देखते हैं कि क्रॉस सेक्शनल और लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च में कितना डिफरेंस। ओके, देखो क्रॉस सेक्शनल होता है एक विशिष्ट समय में किया जाता है। ओके, हमने क्या कह दिया कि ए, एक ही एक टाइम पर हम क्या करते हैं, एक टाइम पर हम रिसर्च कर लेते हैं। ओके, जबकि अनुदैर्ध्य अध्ययन जो होता है समय की अवधि में किया जाता है, मतलब लंबे टाइम तक। ओके, यहाँ पर लंबे टाइम तक हम क्या करते हैं, उसका स्टडी करते हैं। ओके, और यहाँ पर ऐसा नहीं करते, यहाँ यहाँ पर हम अलग अलग ग्रुपों को ले लेते हैं और स्टडी कर लेते हैं, कंपैरिजन कर देते हैं। ओके, अब देखो क्रॉस सेक्शनल जो होता है उसके अंदर ये स्थिति का एक स्नैप शॉट प्रदान करता है, जबकि यहाँ पर ये क्या करता है, दीर्घकालीन विश्लेषण प्रदान करता है। ओके, ये आपको तुरंत ही रिजल्ट दे देता है, तुरंत ही आपको एक ही टाइम पे आपको सारा कुछ समझ में आ जाता है। ओके, जबकि यहाँ पर आपको क्या करता करना पड़ता है, लॉन्ग टर्म एनालिसिस करना पड़ता है। ओके, उसके बाद देखो क्रॉस सेक्शनल क्रॉस सेक्शनल में क्या होता है, केवल वर्तमान स्थिति देखी जाती है। ओके, प्रेजेंट में सिचुएशन क्या है। ओके, आठ साल के बच्चे के प्रेजेंट में क्या सिचुएशन है, दस साल के बच्चे की क्या है, एग्जाम्पल है। ओके, आठ दस चौदह, फिर ऐसा नहीं समझता कि भाई क्रॉस सेक्शनल में ऐसे ही आ, मतलब स्टडी होते हैं, बहुत सारे अलग अलग तरीके से स्टडी होते हैं। ओके, लेकिन यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लिया है ये आठ दस साल का, विकासात्मक इसको बोलते हैं। ओके, समय के आधार पर है ना, तो विकास के देखा जाता है कि भाई कितना विकास होता है। ओके, इसलिए इसे विकासात्मक शोध के अंतर्गत भी रखा जाता है। ओके, इन सबको लॉन्गिट्यूडिनल को, क्रॉस सेक्शनल को, ट्रेंड एनालिसिस को, इन सबको किस में रखा जाता है, विकासात्मक शोध के अंदर रखा जाता है। ओके, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, विकासात्मक शोध में इसको रखा जाता है। ओके, शोध जिसमें आपका आ जाएगा लॉन्गिट्यूडिनल, ट्यूडिनल, ओके, फिर दूसरा आ जाएगा आपका cross sectional, okay, cross sectional, और तीसरा आपका क्या आ जाएगा, तीसरा आ जाएगा आपका trend analysis. Okay, trend analysis ये जो है ना वो आपके विकासात्मक शोध के अंतर्गत भी आता है। ओके, समय आधारित तो है ही, लेकिन विकासात्मक शोध के अंतर्गत भी आता है। ओके, चलिए उसके बाद देखते हैं ये प्रेजेंट में आपको देखा जाता है कि अब एक क्रॉस सेक्शनल जो है वो वर्तमान परिस्थिति देखी जाती है उसके अंदर, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या देखा जाता है, विकासवादी चरित्र को देख देखने को मिलते हैं, मतलब कि विकास को हम देखते हैं, उनके जो भी कैरेक्टर्स है, ओके, विकासवादी कैरेक्टर्स उनको हम देख सकते हैं। ओके ओके चलो उसके बाद देखते हैं क्रॉस सेक्शनल रिसर्च के अंदर कोई हस्तक्षेप नहीं होता होगा, ओके, यहाँ पर इंटरवेंशन नहीं होगा, ओके, क्रॉस सेक्शनल के अंदर किसी भी प्रकार का हम हस्तक्षेप नहीं कर पाएंगे। आठ साल का बच्चा है तो उसको दस साल का नहीं बना पाएंगे, है ना, और दस साल दस साल का बच्चा है उसको आठ साल का नहीं बना पाएंगे, तो ये हस्तक्षेप हम नहीं कर पाते, ओके। आठ साल के बच्चे को आठ साल के ही लेना पड़ता है, दस में दस के ही रखेंगे और चौदह में चौदह के ही रखेंगे, इस तरीके से, ओके। तो यहाँ पर हस्तक्षेप नहीं होता है। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है, इस अध्ययन के संचालन में हस्तक्षेप हो सकता है, यहाँ पर हम हस्तक्षेप कर सकते हो कि मान लो कि मैंने ये सोचा कि भाई आठ साल के बच्चे का मैंने पहले मान लो कि मैंने एक पॉपुलेशन ले ली, आठ साल का था वो पॉपुलेशन आठ साल के बच्चे की थी, तो मान लो कि मैंने इसका भी ऑब्जर्वेशन किया, फिर मैंने सोचा कि चलो नौ साल का नहीं मुझे देखना है, दस साल का देखना है, तो मैं यहाँ पर हस्तक्षेप कर पाती हूँ, ओके। अगर मुझे लगता है कि नहीं मुझे दस साल के मुझे नौ साल का भी देखना है, तो मैं उसी बच्चे को नौ साल का होगा तब तक मैं उसको इंतज़ार करके उसका नौ साल का भी डाटा कलेक्ट करूँगी, फिर जाके दस का भी करूँगी, ओके। अब मैं मान लो कि मुझे ग्यारह का नहीं करना है तो मैं उस टाइम वो बच्चा ग्यारह साल का होगा तब उसका डाटा कलेक्ट नहीं करूँगी, और मुझे लगता है कि मुझे बारह बारह का करना है तो वो बच्चा बारह साल का होगा तब मैं उसका डाटा कलेक्ट करूँगी। तो यहाँ पर मैं हस्तक्षेप कर सकती हूँ, ओके। लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है, हस्तक्षेप किया जाता है, लेकिन यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल के अंदर हम हस्तक्षेप नहीं कर पाते, ओके। अब देखो क्रॉस सेक्शनल में अध्ययन के उद्देश्य के लिए प्रतिभागियों को केवल एक बार आवश्यकता होती है, एक ही बार में हम क्या करते हैं सारा डाटा इकट्ठा कर लेते हैं, ओके, एक ही बार में हम रिसर्च करते हैं ना। तो यहाँ पर हम हमें क्या होती है, ओनली एक ही बार यहाँ पर हम पार्टिसिपेंट को यहाँ पर बुलाकर उन पर रिसर्च कर सकते हैं, ओके। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होते हैं, प्रतिभागी पूरे अध्ययन में लगे हुए होते हैं, ओके। मतलब कि यहाँ पर जो पार्टिसिपेंट होते हैं ना, जब तक उनका स्टडी, मान लो मेरा स्टडी खत्म नहीं होता है तब तक उस पार्टिसिपेंट को यहाँ पर जुड़े रहना पड़ता है, ओके, स्टडी के अंदर रहना पड़ता है, ओके। मान लो कि आठ साल का बच्चा है तो उसको सोलह, मान लो सोलह साल तक मुझे उसकी स्टडी करनी है, तो उस बच्चे को यहाँ पर मेरे साथ सोलह साल तक यहाँ पर रहना पड़ता है, ओके। जबकि क्रॉस सेक्शनल में ऐसा नहीं होता है, आठ साल का बच्चा है, अभी मैंने रिसर्च कर दिया, वो फिर आज़ाद हो गया, ओके, इस तरीके से। उसके बाद देखो कि एक विशिष्ट समय पर विभिन्न नमूनों से डेटा एकत्र किया जाता है, ओके। डिफरेंट डिफरेंट सैंपल लेते हैं, मैंने बताया मैंने आठ साल के बच्चे का लिया, दस का लिया, बारह का लिया, ओके। तो डिफरेंट डिफरेंट सैंपल को मैंने लेकर यहाँ पर क्या किया, डाटा को कलेक्ट किया। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है कि समय की अवधि में एक ही नमूने से डाटा एकत्र किया जाता है, यहाँ पर एक ही सैंपल होता है, ओके। सैंपल क्या होता है, एक ही सैंपल को हम लेकर क्या करते हैं, इसका लंबे टाइम तक हम डाटा उसके पास से कलेक्ट करते हैं, ओके।
चले आगे देखते हैं। तो क्रॉस सेक्शनल जो रिसर्च है उसके अंदर एक समय में व्यक्तियों का अध्ययन विश्लेषण किया जाता है। एक ही टाइम पर हम उस पर स्टडी भी कर सकते हैं और उसका एनालाइज भी कर सकते हैं इंडिविजुअल। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है, समय की अवधि के दौरान कोहोर्ट का पालन किया जाता है। ओके, यहाँ पर हमें लंबे टाइम तक स्टडी करना पड़ता है। ओके, उसके बाद देखो क्रॉस सेक्शनल जो होता है वर्णनात्मक शोध के रूप में जाना जाता है, हेडसे के रूप में माना जाता है। ओके ओके, यहाँ पर हेड्स कहाँ से आया भाई? ओके है, ओके यहाँ पर है, ओके यहाँ पर इससे यहाँ है, इस आ, के रूप में जाना जाता है। ओके जस्ट वेट, इसे वर्णनात्मक शोध के रूप में जाना जाता है। ओके डबल बार आ गया, ओके ये डबल बार आ गया। ओके ओके चलिए ये जो है वो क्या है, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च के अंतर्गत आता है। ओके और उसको हम इस तरीके से वर्णनात्मक शोध के रूप में मान सकते हैं, जान सकते हैं। ओके जबकि लॉन्गिट्यूडिनल है वो क्या होता है, कोजल कोजल या तो फिर रिलेशनशिप रिलेशनल रिसर्च इसको माना जाता है। ओके तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। क्रॉस सेक्शनल जो है वो क्या है आपका डिस्क्रिप्टिव रिसर्च है, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल है वो आपका क्या है, कोजल रिसर्च, या तो फिर आप ये बोल सकते हैं रिलेशन रिसर्च। ओके जहाँ पर हम क्या करते हैं, कोज इफेक्ट को देखते हैं। ओके चलिए इसके बाद देखो इस डिज़ाइन का लाभ ये है कि यह शोधकर्ताओं को एक ही समय में विभिन्न चर जैसे कि आयु है, ओके जैसे कि एज, लिंग मतलब कि सेक्स, ओके ओके दोबारा से लिंग आया, अच्छा ये लिंग है, जेंडर, ओके आय है, इनकम है, ओके तो इन सभी की तुलना करने की अनुमति देता है। ओके यहाँ पर क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल के अंदर हम विभिन्न वेरिएबल, ओके अलग अलग डिफरेंट वेरिएबल जो है उनके बीच के अंदर हम क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। ओके जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है, केवल एक चर को ही समय की अवधि में अध्ययन करने के लिए माना जाता है, मतलब कि यहाँ पर हम एक ही वेरिएबल को ले सकते हैं। ओके यहाँ पर एक ही वेरिएबल का स्टडी कर सकते हैं, जबकि क्रॉस सेक्शनल के अंदर हम अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल को भी लेकर हम क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं। ओके चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्रॉस सेक्शनल रिसर्च जो है वो वर्तमान स्थिति, वर्तमान में क्या हो रहा है उसके बारे में जानकारी प्रदान करता है। ओके ये तो हमने आगे भी बात की है ना, प्रेजेंट में क्या चल रहा है। ओके तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है क्रॉस सेक्शनल के अंदर, what is happening. Okay तो व्हाट इज हैपनिंग का आंसर कौन देता है, क्रॉस सेक्शनल देता है। ओके लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है भाई कि एक निश्चित अवधि में क्या हो रहा है इसके बारे में जानकारी प्रदान करता है। ये क्या करता है आपको एक आ, मतलब कि एक टाइम पर क्या हो रहा है, ओके तो यहाँ पर आपको सर्टेन पीरियड में क्या हो रहा है, ओके, इसके बारे में आपको बताया जा रहा है कि एक निश्चित टाइम पर क्या हो रहा है, ओके। यहाँ पर क्या होता है कि अभी क्या वर्तमान में क्या हो रहा है उसके बारे में जानकारी, लेकिन यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल में हमें क्या मिलता है कि एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर क्या हो रहा है उसके बारे में हमें जानकारी मिलती है, ओके। अब देखो क्रॉस सेक्शनल रिसर्च में क्या होता है, ये जानकारी प्रदान नहीं करता और कारण और प्रभाव संबंध स्थापित नहीं कर सकता। ये जो है ना वो आपको इंफॉर्मेशन नहीं देता है, ओके, मतलब कि यहाँ पर आपको आ, ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं दे पाता है जहाँ पर कारण और प्रभाव के संबंध की बात की जा रही है, ओके। कॉज इफेक्ट के रिलेशनशिप के बारे में हमें कोई इंफॉर्मेशन क्रॉस सेक्शनल नहीं देता है कि भाई इसका इफेक्ट क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, ओके, किसका इफेक्ट हुआ है, किसकी वजह से क्या हुआ है, ये सारी चीज़ें क्रॉस सेक्शनल हमें नहीं देता। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल जो है वो हमें क्या करता है, कारण और प्रभाव संबंधों को स्थापित और उचित ठहरा सकता है, ओके। ये क्या कर सकता है, कोज इफेक्ट रिलेशनशिप है उसको जस्टिफाइड कर सकता है, इस्टेब्लिश कर सकता है, ओके। चलिए आगे देखते हैं, ओके। क्रॉस सेक्शनल रिसर्च है उसमें शोधकर्ता लक्ष्य जनसंख्या की विशेषताओं में विकास या परिवर्तनों का पता लगाने में सक्षम नहीं, ओके। जो भी हमारी मतलब कि जो टारगेट पॉपुलेशन है, ओके, तो जो टारगेट पॉपुलेशन है उसकी जो विशेषता मतलब जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स है, ओके, उसके अंदर जो भी डेवलपमेंट्स हो रहा है, ओके, तो उसके बारे में आ, या तो फिर जो चेंजेस हो रहा है, ओके, डेवलपमेंट्स हो रहा है, चेंजेस हो रहा है, ओके, उसके बारे में पता नहीं लगा पाता है रिसर्चर क्रॉस सेक्शनल के अंदर, ओके। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है कि शोधकर्ता जो होता है वो समूह और व्यक्तिगत दोनों स्तरों पर लक्षित जनसंख्या की विशेषताओं में विकास या परिवर्तनों का पता लगाने में सक्षम है। यहाँ पर क्या होता है कि जो भी रिसर्चर होता है वो ग्रुप या तो फिर इंडिविजुअल लेवल पर क्या कर सकता है, उसकी जो भी टारगेट हमारा जो पॉपुलेशन है उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, ओके, तो उसका विकास और परिवर्तन का पता वो लगा सकता है लॉन्गिट्यूडिनल के अंदर, ओके। तो उसके बाद देखो क्रॉस सेक्शनल में क्या कहा जा रहा है कि ये अध्ययन अनुदैर्ध्य अध्ययनों की तुलना में अपेक्षाकृत कम समय लेते हैं। यहाँ पर हमने ये बात की कि भाई जो क्रॉस सेक्शनल होता है ना वो लॉन्गिट्यूडनल स्टडी से क्या होता है, कम टाइम लेता है, ओके। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल जो रिसर्च होता है वो क्रॉस सेक्शनल की तुलना में क्या करता है, अधिक टाइम ले लेता है, ओके, ज़्यादा टाइम ले लेता है, ओके।
चलिए उसके बाद देखते हैं कि क्रॉस सेक्शनल जो रिसर्च होता है विषय का एकल अवलोकन एक विशिष्ट समय पर किया जाता है। ओके, एक स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम पर हम क्या कर सकते हैं, सिंगल ऑब्जर्वेशन भी कर सकते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल की बात करें तो एक ही विषय के कई अवलोकन समय की अवधि में किया जाता है। ओके, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि एक ही टाइम पर हम आ, मतलब कि एक ही टाइम पर एक ही विषय का, एक ही सब्जेक्ट का हम क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल में हम एक ही सब्जेक्ट पर हम क्या कर सकते, सब्जेक्ट मतलब जिन पर हम स्टडी कर रहे हैं उसको सब्जेक्ट बोला जाता है। ओके, रिसर्च के अंदर तो सब्जेक्ट, एक ही सब्जेक्ट पर हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग विषय। ओके, एक ही विषय मान लो कि कोई एक विषय है तो उसके बारे में अलग अलग अवलोकन, कई सारे अवलोकन आ, समय की मतलब कि लॉन्गिट्यूडनल लंबे टाइम तक उसका हम क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। ओके, क्रॉस सेक्शनल के अंदर देखा जाए तो यह एक निश्चित समय में विभिन्न नमूनों की तुलना करता है। ओके, एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर वो क्या करता है, अलग अलग ग्रुपों, अलग अलग सैंपल के बीच क्या करता है, कंपेयर करता है। ओके, जबकि यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होगा, यह एक विस्तारित अवधि में एकल समूह को मापता है। ओके, सिंगल ग्रुप को ही वो मेजर करता है। ओके, यहाँ पर डिफरेंट सैंपल पर, डिफरेंट ग्रुप पर हम कंपेयर कर पाते हैं। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल के अंदर हम सिंगल ग्रुप को ही लेते हैं और उसको मेजर करते हैं। Okay, clear, I hope cross sectional and longitudinal में समझ में आएगा। लॉन्गिट्यूडिनल में हम क्या करते हैं, लंबे टाइम तक उस एक ही पॉपुलेशन पर, एक ही ग्रुप पर हम क्या करते हैं, एक ही सैंपल पर क्या करते हैं भाई, स्टडी करते हैं। जबकि क्रॉस सेक्शनल में क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट सैंपल मान लो कि डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन मान लो कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप मान लो, उन पर स्टडी करके एक ही टाइम पर स्टडी होती है। यहाँ पर एक ही एक ही एक एक ही टाइम पर हम क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। Okay, different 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 sample, okay, different sample यहाँ पर लिखते हैं। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में क्या होता है, टाइम डिफरेंट होता है। टाइम क्या होता है, डिफरेंट टाइम पर हम क्या करते हैं, एक ही सैंपल पर स्टडी करते हैं। ओके, बस यही, दोनों एक दूसरे से विपरीत हो। ओके, चलिए उसके बाद देखो तो क्रॉस सेक्शनल जो होता है वो आर्थिक रूप से अनुदैर्ध्य अध्ययनों की तुलना में क्रॉस सेक्शनल अध्ययन सस्ता और लागत प्रभावी है। ओके, यहाँ पर क्या होता है भाई, एक ही टाइम पे हम सारे कुछ ग्रुपों पर आ, मतलब कि स्टडी कर लेते हैं और डाटा कलेक्ट कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर टाइम, हमारा टाइम भी बचेगा, साथ ही साथ हमें जो पैसे लगेंगे उसके पीछे, ओके, तो उसमें भी हमें जो कॉस्ट होता है, ओके, उसके अंदर भी हमें क्या होगा वो फ़ायदा हो जाएगा। ओके, हमें आ, मतलब कि आ, क्या बोलते हैं, बेनिफिट मिल जाएगा। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में हमें लंबे समय तक स्टडी करना रहता है। ओके, तो मान लो कि सात आठ साल या दस साल तक आप स्टडी करते हो तो उसके पीछे पैसे ज़्यादा लगेंगे। एक ही टाइम में अगर स्टडी हो रही है तो मतलब सस्ते में हो जाएगी, है ना। यहाँ पर लंबे टाइम तक हो रही है तो यहाँ पर हमें ये जो रिसर्च है वो महंगा पड़ेगा। ओके, उसके बाद देखो क्रॉस सेक्शनल में परिणामों को बहुत मजबूत और आत्मविश्वासी नहीं माना जाता। यहाँ पर एक ही टाइम पे हमें जो भी डाटा मिलता है, ओके, इसी वजह से ये बहुत ज़्यादा आत्मविश्वासी मतलब कि स्ट्रांग और कॉन्फिडेंस यहाँ पर नहीं देखा जाता। ओके, यानी कि अध्ययन की ताकत अगर माना जाए तो लॉन्गिट्यूडिनल से इसकी जो ता, ताकत होती है मतलब कि वो कम होती है। ओके, उसकी जो स्ट्रांगनेस होती है मतलब वो जो स्ट्रांग जो भी क्रॉस सेक्शनल रिसर्च है वो लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च से कम स्ट्रांग होता है। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल की बात करें तो वो परिणाम हमें कैसा मिलता है, मजबूत मिलता है, क्योंकि हम लंबे टाइम तक उस पर्सन पर रिसर्च कर रहे हैं तो हमें कितनी सारी जानकारी मिलेगी, है ना। मान लो हम एक एग्जांपल लेते हैं कि अगर हम किसी से मुलाकात करते थे, एक ही मुलाकात में हमने मान लो कि उस पर्सन के बारे में कोई राय रख ली तो ज़रूर तो आप खुद ही सोचो कि पहली बार में मिले तो इतना मतलब कि परफेक्ट आपको जानकारी नहीं मिली होगी कि पर्सन कैसा है, है ना। लेकिन उसी पर्सन के साथ अगर आप दो तीन चार साल तक रहते हो तो आप उसके बारे में बारीकी से जानकारी प्राप्त कर पाते हो। आपको समझ में आता है कि हाँ ये पर्सन को ये चीज़ पसंद है, ऐसे पसंद है, वो इस तरीके का रहना पसंद करता है ना। तो ये सारी चीज़ें हमें पता चलती है। तो यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च में यही होता है। ओके, तो इसका जो रिजल्ट होता है वो स्ट्रांग होता है। ओके, और विस्तृत जानकारी मिलती है, वो भी हमने आपको बताया। यानी क्रॉस सेक्शनल अध्ययन की तुलना में ये अध्ययन की ताकत जो होती है स्ट्रॉन्ग मतलब कि उसकी जो स्ट्रॉन्गर होती है वो कैसे होती है, ज़्यादा होती है। ओके, क्लियर, उसकी जो स्ट्रेंथ होती है ना वो ज़्यादा होती है। ओके, चलिए उसके बाद देखते हैं कि क्रॉस सेक्शनल रिसर्च होता है वो अध्ययन वो किसी भी स्लीपर प्रभाव की खोज नहीं कर सकते। ओके, यहाँ पर वो स्लीपर इफेक्ट की यहाँ पर किसी भी प्रकार की खोज नहीं करता है। ओके, तो लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च जो है, ओके, वो आ, क्या होता है भाई, स्लीपर प्रभाव या समय की अवधि में विभिन्न घटनाओं के बीच संबंध खोजने में मदद करता है। अलग अलग टाइम पे, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे अगर हम आ, उस पर स्टडी कर रहे हैं तो डिफरेंट डिफरेंट इवेंट भी हमें देखने को मिलेगी, है ना। तो उस टाइम हमें आ, मतलब कि उसके बीच में ये मान लो कि ये घटना घटित हुई, ओके, तो इस घटना का क्या इफेक्ट हो रहा है तो वो हमें पता चलता है। ओके, जबकि यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल में हमें ऐसी कुछ भी चीज़ें पता नहीं चलती। ओके, क्रॉस सेक्शनल अध्ययनों के निष्कर्ष चर के बीच चर के बीच किसी भी संबंध के बारे में निर्णायक अवलोकन करने के लिए पर्याप्त नहीं है। हमें यहाँ पर यह नहीं पता चलता है कि भाई इस पर मान लो कि आठ साल के बच्चे पर जो आठ साल के बच्चे की जो वृद्धि विकास है वो किसकी वजह से हो रही है। ओके, दस साल के बच्चे के वृद्धि विकास किसके लिए किसके कारण हो रही है, चौदह साल के बच्चे की वृद्धि विकास किस आ, किसके बेस पर हो रही है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर कोज इफेक्ट नहीं पता चलती, लेकिन लॉन्गिट्यूडिनल में हमें पता चल जाती है। क्यों? क्योंकि आठ साल के बच्चे की अगर हमने यहाँ पर मान लो कि उसके वृद्धि विकास किसके कारण हुई, ये हमने यहाँ पर मान लो कि किसी फैक्टर्स को यहाँ पर हमने बत, आ, देखा कि हाँ इसकी वजह से हो सकते हैं, मान लो फिर वो नौ साल का होता है तब भी वो फैक्टर हाजिर होगा, है ना। अगर नहीं है तो दूसरा फैक्टर है जिसकी वजह से उसकी वृद्धि विकास पर इफेक्ट हो रहा है, तो वो भी हमें यहाँ पर जानकारी मिलती है। ओके, तो यहाँ पर जो लॉन्गिट्यूडिनल के अंदर क्या होता है कि जब भी हम निष्कर्ष निकालते हो तो निष्कर्षों का उपयोग जो किया जाता, सॉरी, तो यहाँ पर यहाँ पर ये वाला नहीं पॉइंट, ओके, ये वाला है, सॉरी, तो यहाँ पर संबंध खोजने की, घटनाओं के बीच क्या संबंध है, ओके, ये आठ साल के बच्चे का वृद्धि विकास किसके लिए, किसके कारण हुआ, नौ साल के बच्चे, जब वही बच्चा नौ साल का हुआ तो उसके वृद्धि विकास के पीछे कौन से फैक्टर्स जिम्मेदार थे, तो ओके ये हमें पता चलता है। जो भी संबंध घटनाएँ घटित होती है तो वो घटनाएँ के बीच, घटनाओं के बीच संबंध खोजने में हमें मदद करता है लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च। ओके, उसके बाद आगे देखते हैं तो क्रॉस सेक्शनल अध्ययनों के निष्कर्ष चर के बीच किसी भी संबंध महत्व के बारे में निर्णायक अवलोकन करने के लिए पर्याप्त नहीं, ये तो बात हमने कर दी। ओके, यहाँ पर देखो लॉन्गिट्यूडिनल के अंदर क्या होता है कि निष्कर्षों का उपयोग निर्णायक परिणाम या चर के बीच संबंध बनाने के लिए किया जाता है। ओके, ये भी हमने बात कर दी कि वेरिएबल के बीच जो वेरिएबल होता है, ओके, उनके बीच क्या एसोसिएशन है, ओके, ये हमें पता चलता है लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च के माध्यम से। लेकिन क्रॉस सेक्शनल में हमें ये नहीं पता चलता है कि वेरिएबल के बीच में कितना एसोसिएशन है, वो कितना सिग्निफिकेंस है, ये सारी चीज़ें हमें नहीं पता चलती। ओके, जबकि लॉन्गिट्यूडिनल में हमें पता चलती है। उसके बाद देखिए तो क्रॉस सेक्शनल रिसर्च है, उसके अंदर नामांकन में कम चुनौतीपूर्ण और प्रतिभागियों के किसी अनुवर्ती कार्रवाई की आवश्यकता नहीं होती है। ओके, यहाँ पर हमें मतलब कि किसी भी पार्टिसिपेंट है, ओके, तो उसकी मतलब कि आ, उसको चैलेंजेस करने की, ओके, या फिर एनरोलिंग करने की कोई रिक्वायर्स के, ये सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं होती है। जबकि लॉन्गिट्यूडिनल के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर नुकसान समय की अवधि में प्रतिभागियों को नामांकित करने और उनका अनुसरण करने की चुनौती, यहाँ पर जो भी पार्टिसिपेंट है उसको लंबे टाइम तक अपने पास रखना है, तो ये एक चुनौतीपूर्ण कार्य। यहाँ पर क्रॉस सेक्शनल के अंदर ऐसा कुछ है ही नहीं, भाई पार्टिसिपेंट आया उस पर रिसर्च कर दिया वो चला गया, ओके, इसका काम खत्म हो गया, एक ही टाइम पर रिसर्च कर रहा है तो। ओके, लॉन्गिट्यूडिनल में एक ही पर्सन को पकड़ कर रखना पड़ता है लंबे टाइम तक। ओके, तो ये एक चुनौतीपूर्ण काम हो गया। ओके, ये इसकी डिसएडवांटेज है। ओके, उसके बाद देखो प्रतिभागियों के फॉलोअप के लिए नुकसान की कोई गुंजाइश ही नहीं है, यहाँ पर कोई गुंजाइश ही नहीं, जो भी आए हैं उनका स्टडी कर लो, एक बार में स्टडी हो रहा है, ओके, तो मतलब कि यहाँ पर कोई दिक्कतें नहीं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि प्रतिभागियों के फॉलोअप को नुकसान भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर हमें ये भी लॉस हो सकता है। मान लो कि कोई पार्टिसिपेंट है, ओके, अगर हमने ले लिया पार्टिसिपेंट को, अब वो बोलता है कि नहीं मुझे आपकी रिसर्च का हिस्सा नहीं बनना, अगर वो चला गया तो फिर हमारा रिसर्च कैसे होगा, है ना। तो ये थोड़ा सा नुकसान यहाँ पर लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च के अंदर होता है। ओके ओके, तो आई होप आपको क्रॉस सेक्शनल लॉन्गिट्यूडिनल रिसर्च क्या है इसके बारे में समझ में आ गया होगा। ओके, जहाँ पर भी जो भी आपको दिक्कतें रहती है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। ओके, अगर आपके डाउट्स यहाँ पर रहे हो तो हम नेक्स्ट वीडियो में पहले आपके डाउट्स क्लियर करेंगे, उसके बाद टॉपिक को पढ़ाएंगे। ओके, तो जो भी आपके डाउट्स रहे हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। ओके, चलिए यहाँ पर देखो TrendAnalysisResearch किसको कहते हैं। ओके, अब तीसरा वाला है आपका ट्रेंड एनालिसिस। ओके, तो ट्रेंड एनालिसिस में क्या होता है कि समय के साथ बदलती चीज़ों का मूल्यांकन करके शोध किया जाता है। यहाँ पर उसे प्रवृत्तिक शोध या तो फिर ट्रेंड रिसर्च कहा जाता है। ओके, क्या किया जाता है, क्या कहा जा रहा है कि समय के आधार पर जो जो चीज़ें बदलती जा रही है, ओके, उन्हीं का हम क्या करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, इवेल्युएटिंग करते हैं। ओके, मान लो कि बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर कोई चीज़ आई, कोई प्रोडक्ट आज रखी, ओके, अब इसी, इसी प्रोडक्ट को मान लो कि आज मान लो कि 2022 में रखी तो 2023 में क्या डिमांड आ रही है, ओके, क्या चेंजेस हो रही है, ओके, 2024 में क्या आ रहा है। ओके, जैसे कि मान लो ना पहले वन जी, वन जी था, फिर टू जी आया, फिर थ्री जी आया, फिर फोर जी आया। ओके, अब समय के साथ अभी फाइव जी आ गया है ना, जो कि <laughs> मुझे ये फाइव जी अपना सच में हंसी दिलाता है। मेरी एक स्टूडेंट है और फ्रेंड्स भी है, ओके, फ्रेंड भी है, हरियाणा की है। तो <laughs> उसने आ, मैंने ना मेरे बर्थडे पर मेरे हस्बैंड ने मुझे फाइव जी मोबाइल ले लिया है सैमसंग का। ओके, तो मैंने बस ऐसे ही बर्थडे सेलिब्रेशन की वीडियो वहाँ पर यूट्यूब पर डाली थी, तो सभी लोगों ने देखी, उसने भी देखी और अपने पति को बोला कि मुझे ऐसा ही मोबाइल चाहिए, ऐसे ही गिफ्ट चाहिए। तो उनके पति ने बोला कि मुझे मैम से कंप्लेन करनी पड़ेगी, आप ऐसी वीडियो मत डाली। <laughs> ओके, तो ऐसा भी होता है। ओके, तो समय के साथ भाई ये भी चलता रहा, पहले वन जी था, टू जी आया, थ्री जी आया, फोर जी आया, अब डिमांड है फाइव जी की। ओके, तो ये क्या हो गया है, यही चीज़ है आपकी ट्रेंड एनालिसिस, क्या ट्रेंड बन रहा है। ओके, जैसे कि मान लो कि कोई चीज़ बाजार में आई है, ओके, तो वो अभी कितनी इफेक्टिव है, उसके बाद आने वाले टाइम पे दूसरी चीज़ आएगी, तीसरी चीज़। ऐसा तो है नहीं कि भाई चलो पहले वाला नोकिया वाला फ़ोन आता था वही अभी चल रहा है, नहीं चल रहा है, है ना। अभी तो एंड्रॉयड मोबाइल आ गए, अब तो आईफोन एप्पल आ गए, सब आईफोन एप्पल भी यूज़ करते हैं ना। तो मतलब ये ट्रेंड चल रहा है। ओके, ट्रेंड के हिसाब से चीज़ें बदल रही, समय के साथ चीज़ें बदलती। हम बोलते हैं ना कि समय के साथ जो चेंज होता है वो ही अभी के टाइम पे आगे बढ़ता है। ओके, वरना अपनी रूढ़ियों को, अपने रिवाजों को, पुराने ऐसे रिवाज जिसको पकड़ के रखते हैं, जैसे कि बहुओं को घूंघट में ही रखना चाहिए, तो ऐसी चीज़ें अगर पकड़ के रखूँगी तो सास बहू के बीच में कभी नहीं बनेगी, है ना।
तो उसमें थोड़ा सा चेंज आना चाहिए। तो बस यही है trend analysis. Okay, easy way में समझ में आए इसलिए एग्जाम्पल दे रहे हो। ओके, यहाँ पर रुझान मतलब ट्रेंड की बात हो रही है। ओके, तो ट्रेंड एनालिसिस जो है वो आपको लंबे समय तक चलने वाले सर्वेक्षण के लिए समय के साथ डेटा पर एक नज़र डालने की क्षमता देता है। ओके, मान लो कि कोई कंपनी है तो उसने देखा कि भाई दो हज़ार पंद्रह में हमारी कंपनी में इतना प्रॉफिट हुआ था। ओके, यहाँ पर प्रॉफिट बात करें तो 2015 में मान लो कि उनको प्रॉफिट हुआ था दस प्रतिशत, दो हज़ार सोलह में उनको प्रॉफिट हुआ बारह प्रतिशत, दो हज़ार सत्रह में हुआ बीस प्रतिशत प्रॉफिट हुआ। ओके, 2018 में हुआ उनको मान लो कि पच्चीस प्रतिशत, 2019 में कोरोना आया जिसकी वजह से मान लो कि भाई आ, उनका लॉस गया। ओके, तो यहाँ पर ट्वेंटी प्रतिशत हो गया। ओके, प्रॉफिट तो नहीं बोलेंगे लेकिन आ, इसकी तुलना में यहाँ पर ट्वेंटी प्रतिशत हुआ, मतलब कि कम हो गया। ओके, लॉस गया। ओके, उसके बाद मान लो 2020 का टाइम आया, 2020 में आ, मतलब ट्वेंटी प्रतिशत रहा और 2021 में सॉरी 2020 में आया था ना कोरोना, हाँ 2020 में आया था, तो चलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा अट्ठाईस अट्ठाईस प्रतिशत रख देते हैं। ओके, 2020 में मान लो लॉस हो गया, 2021 में मान लो वैसा का वैसा हो गया और 2022 का टाइम आया। ओके, तो मान लो कि वहाँ पर उसको 25 प्रतिशत हुआ। तो ये क्या बता रहा है, ये पूरी जर्नी बता रही है 2015 से लेकर आपके 2022 तक की कि कितना प्रॉफिट लॉस क्या हुआ है ना, क्या ट्रेंड रहा था, आपने कौन सा ट्रेंड मतलब कौन से ऐसे प्रोडक्ट थे जो आपको यहाँ पर प्रॉफिट दिला गई। ओके, या फिर आपने किस तरीके से उसको हैंडल किया था जिसकी वजह से आपका उस टाइम क्या डिमांड रही थी, क्या मार्केटिंग था जिसकी वजह से प्रॉफिट होता जा रहा है। ओके, या फिर लॉस होता जा रहा है। ओके, तो ये एक नज़र डालने की क्षमता हमें देता है ट्रेंड एनालिसिस। हम एनालिसिस करते हैं कि कैसा ट्रेंड चल रहा है मार्केट में, लोग क्या चीज़ें मांग रहे हैं, जिसके बेस पर हम नई प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करते हैं। ओके, यह प्रश्नोत्तरी या परीक्षण स्कोर की तुलना करने के लिए उपयोगी हो सकता है। यदि आप कुछ हफ्तों या महीनों के मामले में एक ही सर्वेक्षण को कई बार प्रशासित करते हैं तो पाठ्यक्रम में ज्ञान में भी वृद्धि देखी जाती है। ओके, आप ना कई हफ्तों तक महीनों तक एक ही चीज़ों का सर्वे करते जाओगे ना तो आपको पता चलेगा कि हाँ लोगों की क्या डिमांड रह रही है। ओके, क्या चाह रहे हैं लोग, कैसी चीज़ें उनको पसंद आ रही है। ओके, फिर या नियमित रूप से वितरित संतुष्टि सर्वेक्षण के लिए डेटा सेट में एक प्रवृत्ति की पहचान करना उपयोगी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर मूल रूप से हमें ये पता चलता है कि क्या ट्रेंड रहा है। ओके, क्या ट्रेंड चल रहा है, क्या लोगों की क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, उसके बेस पर हम नई चीज़ें मार्केट के अंदर ला सकते हैं। ओके, तो ये है आपका ट्रेंड एनालिसिस।
तो यहाँ पर देखो एक मैंने चार्ट लिया, मान लो कि ये कोई कंपनी है, उसने प्रोडक्ट एक और प्रोडक्ट दो, ओके, दो प्रोडक्ट उसने बनाई थी। अब देखो उसने जो दो प्रोडक्ट बनाई थी 2015 में अगर देखा जाए तो उसको यहाँ पर 20% बेनिफिट हुआ, ओके। और यहाँ पर देखो प्रोडक्ट टू है तो उसका 10% यहाँ पर हुआ। उसी प्रोडक्ट अगर प्रोडक्ट एक की बात करते हैं तो 2016 में मान लो कि यहाँ पर 35% उसको फायदा हुआ, जबकि 2016 में प्रोडक्ट टू थी उसका बेस ज़्यादा बन गया तो 40% हो गया, ओके। उसके बाद अगर देखा जाए कि 2017 आया और प्रोडक्ट वन थी तो उसका ट्रेंड थोड़ा ज़्यादा बढ़ गया, ओके, तो 45% यहाँ पर आ गए। अब प्रोडक्ट टू जो थी ना वो 2016 में तो ज़्यादा ट्रेंड में चली, लेकिन 2017 में कम हो गई, तो यहाँ पर वो थर्टी फाइव प्रतिशत आ गई, ओके। उसके बाद देखो 2018 में वो प्रोडक्ट वन थी, वो उसका मतलब कि आ, क्या हुआ, ट्रेंड ज़्यादा रहा तो 55% हो गई। अब यहाँ पर देखो 2018 में प्रोडक्ट टू टू की भी मांग ज़्यादा रही, ओके, उसका भी ट्रेंड ज़्यादा रहा तो उसका भी 55% हुआ। तो इस तरीके से ये पूरा एनालिसिस आपको देखने को मिला, उसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रेंड एनालिसिस, ओके। क्या ट्रेंड चल रहा है, प्रोडक्ट्स जो भी चीज़ें हम रखते हैं, ओके, तो वो किस तरीके से, ये मार्केटिंग बिजनेस के अंदर ये ज़्यादा ट्रेंड एनालिसिस होता है, ओके। चलिए उसके बाद देखो use of trend analysis in survey, okay, survey के अंदर हम ट्रेंड एनालिसिस कैसे यूज होता है, ओके। तो देखो उपभोक्ता व्यवहार को समझने के लिए, ओके, कंज्यूमर जो होते हैं, ओके, कंज्यूमर बिहेवियर को अंडरस्टैंड करने के लिए ट्रेंड एनालिसिस हमें फ़ायदा कराता है, ओके। जैसे कि ऐतिहासिक डेटा के आधार पर, ओके, जो भी हिस्टोरिकल डाटा जिस तरीके से हमने लिया 2015 से लेकर, ओके, तो इस तरीके से हिस्टोरिकल डाटा के आधार पर हम आ, देख सकते हैं। कंपनियों को यह समझने में मदद करता है कि उपभोक्ताओं को क्या चाहिए, ओके, कंज्यूमर को क्या चाहिए, ओके, कंज्यूमर उपभोक्ताओं को क्या चाहिए, कैसी चीज़ चाहिए, ओके, क्या सीधे तौर पर खारिज कर दिया जाए जाता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ, या उनको क्या चीज़ पसंद है, क्या वो रिजेक्ट कर रहे हो, कि ये सारी चीज़ें समझने में उनका जो बिहेवियर है उनको समझने के लिए हमें ट्रेंड एनालिसिस क्या करता है, हेल्प करता है, ओके। यह उन्हें उत्पादों में समय पर बदलाव करने और फिर इसे बाजार में उतारने में मदद करता है। यही बात आगे हमने कही है ना कि अगर हमें कोई प्रोडक्ट्स है तो उसको टाइम टाइम पर उसमें चेंज करने के लिए, ओके, और फिर से बाज़ार में उसको लाने के लिए हमें ये क्या करता है, मदद करता है, हेल्प करता है, ओके। जैसे कि मान लो ना कि एक ही मोबाइल है, ओके, अभी अभी के टाइम पे अगर मानो तो वीवो चल रहा है, ओके, वीवो चल रहा है, ओप्पो चल रहा है, है ना, या फिर आईफोन चल रहा है मान लो कि, तो ये सारे क्या है भाई, इसमें चेंजिंग होते जा रहा है ना भाई। 2017 का मॉडल कुछ अलग था, 2018 का अलग है, 2019 का अलग होगा, है ना, 2022 का अलग है। तो ये क्या है, ट्रेंड के मुताबिक उसमें प्रोडक्ट के अंदर वो चेंजिंग करते जाते हैं, ओके, और चेंज करते करते वो क्या करते, बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर चीज़ों को उतारते, ओके। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखो, ये ग्राहकों को पहचानने और लक्षित करने और एक भालू बाजार की स्थिति में सूचित निर्णय लेने में मदद करता है। अभी देखिए <laughs> ये क्या है, भालू बाजार है ना, हाँ यहाँ पर भालू बाजार है, ओके। तो यहाँ पर क्या है भाई, जस्ट एग्जाम्पल है कि भाई यहाँ पर हम ग्राहकों को समझते हैं, ओके, कस्टमर्स जो हैं उनको समझते हैं, ओके, उन उनकी क्या डिमांड रहे, ओके, वो सारी चीज़ें हम जान सकते हैं और हम एक अच्छा सा डिसीजन भी ले सकते हैं, ओके। दूसरा है उपभोक्ता प्राप्ति में बदलाव की पहचान करने के लिए, ओके, जो भी कंज्यूमर होता है, ओके, उन उनकी जो आइडेंटिटी जो शिफ्ट होती है, ओके, तो आ, उसका हम क्या करते हैं, उसको रियलाइज करने के लिए, ओके, जिसके मान लो कि उत्पाद या सेवा के संबंध में उपभोक्ता की धारणा काफ़ी अस्थिर हो सकती है, ओके, मतलब कि जो भी आ, जो भी कंज्यूमर होता है, ओके, उनकी जो परसेप्शन होता है वो क्या होता है भाई कि बदलता रहता है, ओके, वो स्थिर नहीं होता है, ओके, वॉलेटाइल होता है, अस्थिर होता है, ओके। शॉर्ट टर्म प्लानिंग आपको बहुत दूर नहीं ले जाएगी, ओके, आप शॉर्ट टर्म का प्लानिंग करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा तक दूर तक नहीं ले जाएंगे, ओके। व्यवसाय शैली या उत्पाद में मामूली बदलाव के कारण भी ग्राहकों की संतुष्टि का स्तर बदल सकता है, ओके। यहाँ पर जो भी कस्टमर होते हैं, ओके, तो आ, मतलब कि आ, हम प्रोडक्ट के अंदर अगर मान लो कि थोड़ा सा भी चेंज कर देते हैं, ओके, हमारी जो बिजनेस स्टाइल होती है उसमें भी थोड़ा सा चेंज आ जाता है, तो उसके कारण भी मान लो कि जो भी कस्टमर होते हैं, ओके, उनकी जो संतुष्टि का, सेटिस्फेक्शन का जो लेवल होता है वो भी चेंज हो सकता है, ओके। प्रवृत्ति विश्लेषण में उपभोक्ता की ज़रूरतों का तकनीकी विश्लेषण शामिल है और वे किसी उत्पाद या सेवा को कैसे देखते हैं, ओके। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि जो भी प्रवृत्ति विश्लेषण हम करते हैं, ट्रेंड एनालिसिस करते हैं, ओके, तो ट्रेंड एनालिसिस के अंदर जो भी उपभोक्ता है, कंज्यूमर्स होता है, ओके, उनकी क्या नीड है, ओके, और उनकी नीडों का जो टेक्निकल एनालिसिस जो होता है, ओके, वो भी यहाँ पर शामिल होता है, और वे किसी प्रोडक्ट को, ओके, किस तरीके से या फिर किसी सर्विस को किस तरीके से देखते हैं, परसीव करते हैं, ये भी यहाँ पर हम ट्रेंड एनालिसिस के बेस पर जान सकते हैं, ओके।
उसके बाद देखो लागत ड्राइवर्स की को समझने के लिए, ओके, जो भी कॉस्ट ड्राइवर्स होते हैं उसको अंडरस्टैंड करने के लिए भी हमें ट्रेंड एनालिसिस हेल्पफुल रहता है। ओके, व्यवसाय को अपने व्यवसाय के वित्तीय पहलुओं का अध्ययन करने की आवश्यकता होती है। ओके, जैसे स्टॉक की कीमत और लागत ड्राइवर समय समय पर अपने उत्पादों या सेवाओं को प्रभावित करते रहते हैं। यहाँ पर क्या है कि भाई जो भी अपने व्यवसाय जो होते हैं, ओके, जो बिजनेस होते हैं, ओके, तो उसके अंदर जो भी मान लो कि आ, किस तरीके का बिजनेस के अंदर अभी किस चीज़ की मतलब कि स्टॉक का, का क्या प्राइस है, ओके, आ, क्या कॉस्ट ड्राइवर है, ओके, समय समय पर जो भी प्रोडक्ट्स होती है, ओके, जो भी सर्विस होती है, ओके, उसको कैसे प्रभावित करती है, कैसे उसको इफेक्ट करते हैं, ये भी समझने में हमें क्या करता है, ट्रेंड एनालिसिस हेल्प करता है। ओके, उन्हें अपने प्रतिस्पर्धियों की तुलना में कम कीमत पर कुछ नया करने और सर्वोत्तम संभव उत्पादों के साथ आने की ज़रूरत है। ओके, अब देखो यहाँ पर ये भी समझा जाता है, जैसे कि मान लो कि चाइना वाले की जो चीज़ें होती है वो सस्ती होती है, है ना, तो हम क्या करते हैं भाई, इंडिया की जो चीज़ें हैं उसको हम नहीं लेते हैं ना, इंडिया की चीज़ों को हम नहीं लेते हैं because ये हमें आ, मतलब कि कहना चाहे तो ये हमें थोड़ी सी महँगी पड़ती है, जबकि चाइना की जो चीज़ें हैं वो हमें सस्ती पड़ती है ना। तो यहाँ पर चाइना वाले ने क्या किया कि भाई हाँ इंडिया वाले हैं तो वो इंडिया की चीज़ें खरीद रहे हैं, तो हम थोड़ी सी सस्ते में उनको चीज़ें दे देते हैं ताकि वो लोग हमारी चीज़ें खरीदें। ओके, हम हम क्या करते हैं, हमारी इंडिया की जो चीज़ें होगी वो मतलब कि क्वालिटी में बेस्ड होगी, ओके, लेकिन फिर भी हम सस्ती वाली पहले यूज़ करते हैं। ओके, यहाँ पर चाइना की कोई गारंटी वारंटी नहीं होती है, फिर भी हम उसको ही लेते हैं ना। तो ये सारी चीज़ें समझने में हमें ट्रेंड एनालिसिस मदद हेल्प करता है कि भाई किस तरीके से हम कम कीमत में लोगों को प्रभावित कर सके और हमारी जो प्रोडक्ट है वो बाज़ार में हम ला सके। ओके, समय के साथ प्रवृत्ति का विश्लेषण करने के करने से इन ड्राइवर्स की पहचान करने में मदद मिलती है। ओके, एक निवेशक के लिए लाभ का आकलन करने के लिए रुझान विश्लेषण मतलब कि ट्रेंड एनालिसिस एक आसान उपकरण है। ओके, तो यहाँ से ट्रेंड एनालिसिस के माध्यम से हम सर्वे करके हम क्या करते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि भाई आ, लोगों की क्या पसंद रही। ओके, यहाँ पर हम क्या करते हैं, मान लो कि हम क्वेश्चन आयर दे देते हैं ना, कभी-कभी आपने देखा होगा कि रेटिंग मांगते हैं ना, जैसे कि अमेज़न पर हमने कोई चीज़ खरीदी तो वो कहेंगे रेटिंग, रेटिंग देते हैं, मान लो कि फाइव स्टार, ओके, तीन में से आप रेटिंग करो। तो ये क्या बता रहा है, ये रेटिंग करना क्या बता रहा है, रेटिंग करना मीन्स ये ट्रेंड एनालिसिस बता रहा है कि भाई चीज़ का ट्रेंड क्या आ रहा है। ओके, इसको क्या मतलब लोग कितना उसको लाइक कर रहे हैं चीज़ों को। ओके, तो ये है ट्रेंड एनालिसिस। ओके, चलिए।
उसके बाद देखो उसके एडवांटेज की बात करें तो इसकी जो भी स्ट्रेटेजी बिल्डिंग है, ओके, उसके बारे में बात करें तो प्रवृत्ति विश्लेषण एक नए व्यवसाय में प्रवेश करने वालों की भविष्यवाणी करने में मदद करता है, हमें प्रेडिक्ट करता है, ओके, हमें प्रेडिक्टिंग करता है कि हम न्यू बिजनेस के अंदर किस तरीके से आगे जा सकते हैं और किस तरीके का ट्रेंड अभी चल रहा है जिसके बेस पर हम आगे बढ़ सकते हैं, ओके, ये हमें प्रेडिक्ट करता है ट्रेंड एनालिसिस, ओके। और कंपनी को अपनी औद्योगिक स्थिति को बनाए रखने के लिए रणनीति विकसित करने की अनुमति देता है। यहाँ पर हमें ये भी पता चलता है कि हमें अभी क्या स्ट्रेटेजी बनानी है जिसकी वजह से हम ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी बनाएंगे जिसकी वजह से हमें फ़ायदा होगा और हमारी जो कंपनी होती है वो आगे बढ़ेगी, ओके। रुझानों का विश्लेषण मतलब ट्रेंड एनालिसिस करने से नए उत्पादों को लॉन्च करने में शून्य मदद मिल सकती है, ओके। यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि यहाँ पर न्यू प्रोडक्ट्स जो हम लॉन्च कर रहे हैं, ओके, तो ट्रेंड एनालिसिस से हमें पता चलता है कि भाई आ, हमें आगे जाकर कैसे चीज़ों को लाना है, ओके। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए कि अगर ट्रेंड रिपोर्ट से पता चलता है कि मिलेनियंस अखबार पढ़ने के बजाय ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कंटेंट देखना पसंद करते हैं, तो आप इन प्लेटफॉर्म्स पर अपने विज्ञापन लॉन्च कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर आपको पता चला कि भाई चलो लोगों को मिलेनियंस जो अखबार है, ओके, न्यूज़पेपर है, उसको वो लोग बहुत ज़्यादा वॉच नहीं कर रहे, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर वो सारा न्यूज़पेपर जो है वो ज़्यादा मतलब कि उसको रीडिंग कर रहे हैं। तो हम उसी प्लेटफॉर्म पर अपनी विज्ञापन को लॉन्च करेंगे, ओके, उसी पर हम क्या करेंगे, अपनी जो एडवर्टाइजमेंट होगी उसको देंगे, है ना। जहाँ पर ज़्यादा जैसे कि हम टीवी वगैरह में देखते हैं ना भाई कि पता चलता है कि भाई हाँ स्टार प्लस लोग सब मतलब कि स्टार प्लस जो चैनल है, ओके, उसको ज़्यादा लोग देखते हैं। तो क्या करेंगे, उस पर एडवर्टाइजमेंट हम अपने अगर हमें आगे बढ़ना है तो हम उसी पर उसी चैनल पर अपनी एडवर्टाइजमेंट देने के लिए मतलब कि आगे बढ़ेंगे, है ना। तो बस यही बात है। आप टीवी और समाचार पत्रों जैसे पारंपरिक माध्यमों से ओटीटी साइट पर स्विच करके अपने मार्केटिंग खर्च को अनुकूलित कर सकते हैं। बस यही चीज़ है जो मैंने अभी आपको समझाई स्टार प्लस वाली, ओके। व्यवसाय विस्तार की बात होती है, बिजनेस एक्सपेंशन की बात हो रही है, तो ये व्यवसाय और संगठनों को अपने व्यवसाय का विस्तार करने के लिए रणनीतिक निर्णय लेने की सुविधा भी प्रदान करता है, ओके। तो यहाँ पर हमें डिसीजन, स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेने में भी हमें क्या करता है, हेल्प करता है, ओके। उपभोक्ता प्रवृत्तियों में पैटर्न की पहचान करने से आपको अपने व्यवसाय का विस्तार करने के लिए नए बाजार क्षेत्रों की खोज करने में मदद मिलती है, ओके। यहाँ पर हमें पैटर्न भी पता चलता है कि किस टाइप के पैटर्न चल रही है, लोगों को कैसे आ, उनको पत, आ, लोगों को कैसी चीज़ें पसंद है, ओके, उसके बेस पर आप अपने आ, जो भी बिजनेस है उसका विस्तार कर पाते हो, ओके।
जैसे कि यहाँ पर देखो कि यदि आप देखते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में मांग लगातार बढ़ रही है तो आप विशिष्ट स्थानों को अधिक आक्रामक रूप से लक्षित करने की योजना बना सकते हो कि अगर आपको पता चलता है कि हाँ ग्रामीण क्षेत्र के अंदर चीज़ों को मतलब कि उसके रूरल एरिया के अंदर इस चीज़ की ज़्यादा डिमांड रही है तो आप वहीं पर रूरल एरिया के कुछ क्षेत्रों को लेकर वहीं पर आप क्या करोगे, चीज़ों को देंगे, है ना। मतलब कि वहाँ पर आप चीज़ों को टारगेट करेंगे उस मतलब कि उस स्पेसिफिक लोकेशन को, और उसके बेस पर आप अपने प्रोडक्ट्स को वहाँ पर भेजेंगे, है ना। तो ये है आपके उसकी एडवांटेज है। ओके, आगे देखते हैं परिवर्तन विश्लेषण संकेतक, okay, change analysis indicator, okay. ये व्यवसाय के खराब प्रदर्शन वाले क्षेत्रों की पहचान करने के लिए एक संकेतक के रूप में भी महत्वपूर्ण है। हमें ये भी पता चलता है कि भाई क्या चीज़ें लोगों को पसंद नहीं, मान लो कि आपने कोई चीज़ बना ली और लोगों को पसंद नहीं है ऐसे प्रोडक्ट, तो आपको पता चलता है कि हाँ लोगों को ऐसी चीज़ें पसंद नहीं है। ओके, तो आप उसमें कुछ चेंज करके आप आगे आ, उस चीज़ों को बाज़ार में ला सकते हो। ओके, अधिकांश संगठन प्रमोटर, पैसिव और विरोधियों की पहचान करने के लिए ग्राहक संतुष्टि सर्वेक्षण करते हैं। ओके, ग्राहक को कितना, कस्टमर को कितना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, ओके, उसका सर्वे करके वो देखते हैं कि भाई जो भी ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, ओके, तो वो किस तरीके से मतलब कि ग्राहक को सेटिस्फेक्शन दे पाते हैं। ओके, सारी चीज़ों को ये एनालिसिस कर सकते हैं सर्वे के बेस पर। ओके, यदि निष्क्रिय और विरोध करने वालों की संख्या में तेज वृद्धि होती है तो उन्हें उत्पाद की गुणवत्ता, सेवा, वितरण या ग्राहक सहायता से संबंधित चिंताएँ हो सकती हैं। जैसे कि मान लो ना कि आपने मान लो कि बैंक के अंदर, ओके, पहले क्या होता था कि भाई आ, हाँ पहले ऐसा होता था ना कि भाई बैंक से आपका कॉल आता था और आपको पूछा जाता था कि भाई आपके पास जिनका आप जहाँ पर आपका अकाउंट है तो क्या वो आपको वो बैंक आपको अच्छी तरीके से मतलब कि सेवाएँ दे रही है कि नहीं। ओके, जस्ट एग्जांपल के रूप में लेते ओके, तो आप अगर बताते हैं हाँ हमें दे रही है, तो उसका मतलब ये सर्वे हो रहा है कि हाँ ये बैंक जो है वो अच्छे से काम कर रहे है। ओके, या तो फिर मान लो ना कि पहले क्या था कि भाई कॉल आता था कॉल सेंटर से, ओके, तो कॉल सेंटर से जो भी बात हमें बताई जाती थी कि न्यू मतलब कि न्यू स्कीम आई है। पहले तो ऐसा था नहीं कि भाई चलो एप्लीकेशन डाउनलोड करो या फिर ऐसे कुछ वर्ड नंबर्स दबाओ और आपको सारी जानकारी मिल जाएगी कि क्या मतलब कि अभी रिचार्ज में क्या क्या स्कीम चल रही है ना। तो पहले क्या होता था कि कॉल सेंटर से कॉल आता था और वो हमें बताते थे कि भाई आपके नंबर पर ये स्कीम चल रही है तो आप इस तरीके का रिचार्ज रिचार्ज कर सकते हैं ना।
तो फिर उसके बाद वो कॉल सेंटर से कॉल आने के बाद दूसरे का कॉल आता है और आपको पूछता है, कंपनी की ओर से आपको पूछा जा रहा है कि आपके आपके पर स्कीम बताने वाले का जो भी मतलब कि कॉल आया था, क्या उससे आप संतुष्ट है कि नहीं? ओके, तो आप बोलो कि हाँ है। तो मतलब कि उस पर्सन की मतलब वहाँ पर राय ली जाती है लोगों के पास से कि वो पर्सन सच में लोगों को सेटिस्फेक्शन दे पा रहा है कि नहीं, है ना। तो यहाँ पर ग्राहक सहायता से संबंधित यहाँ पर जो भी चीज़ें होती है वो भी हम यहाँ पर जानकारी प्राप्त कर सकते हो कि एक बार जब आप डेटा विश्लेषण के बाद सुधार क्षेत्रों की पहचान कर लेते तो उन पर काम करते हैं और एक सर्वेक्षण करते हैं और समय के साथ परिणामों में बदलाव भी करते हो कि कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो बहुत दिमाग के बहुत मतलब कि क्या होते हैं भाई, तेज होते हैं, तो वो अच्छी तरीके से बात नहीं करते, तो आप बताते कि भाई अभी कॉल सेंटर से कॉल आया था और उन्होंने हमसे अच्छी बात नहीं की, तो क्या होगा, तो उसको निकाल दिया जाएगा। वहाँ पर उसका सर्वे हो रहा है ना कि वो किस तरीके से काम कर रहा है, लोगों को सेटिस्फेक्शन दे रहा है कि नहीं, है ना, सभी से लड़ता झगड़ता रहेगा तो मतलब कि उनकी कंपनी का नाम खराब होगा, लोग भी उनकी तरफ ज़्यादा नहीं अट्रैक्ट हो गए, है ना। तो इसी वजह से क्या होता है कि यहाँ पर सारी चीज़ें पता चलती है, ओके। और आगे जाके हमें ये भी डिसीजन लेने में मदद मदद रूप होती है कि भाई इस बंदे को रखना है कि नहीं रखना है, ओके। व्यावसायिक प्रतिक्रिया, बिजनेस फीडबैक, ओके, यह उन क्षेत्रों की पहचान करने में मदद करता है जिनमें व्यवसाय अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और व्यवसाय विस्तार के लिए रणनीति की नकल करता है, ओके। यहाँ पर हमें ये पता चल रहा है जो भी बिजनेस का फीडबैक हमें मिलता है, ओके, फीडबैक के बेस पर हमें पता चलता है कि भाई हमारा जो बिजनेस है वो कितना लोगों से आगे, कि दूसरे बिजनेस के साथ में हमारा बिजनेस कितना आगे जा रहा है, ओके। ये भी हमें कंपेयर भी हम यहाँ पर कर पाते हैं। तो ये था दोस्तों तीन longitudinal, cross sectional and trend analysis, okay. I hope आप लोगों को चीज़ों को बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा, ओके। तो जाते जाते वीडियो को लाइक करते जाना है, अपने दोस्तों को शेयर करते जाना है एंड इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियोस डाले जाएंगे उसके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, ओके। तो चले दोस्तों, bye bye, take care you, जय श्री कृष्णा।